इस वक्त मैं मौजूद हूँ पूर्व सांसद धनंजय सिंह के यह पैतृक आवास है। यहाँ पर तमाम लोग बैठे हुए हैं, बातचीत करते हैं क्योंकि एक दिन कोर्ट में बुलाया जाता है, दूसरे दिन उनको जेल भेज दिया जाता है। यहाँ के लोगों की क्या राय है आप देख सकते हैं। चारों तरफ यहाँ काम चल रहा है। अब इनसे यहाँ क्या माहौल है इनके घर पर आपको बता दूं, जिस तरीके से अभी सात मार्च को pramod yadav की हत्या हुई थी, दिन दहाड़े बदमाशों ने गोली मारी थी, उस मामले में भी धनंजय सिंह का नाम आया था। अब जानने का प्रयास करते हैं, मेरे बीच में एक शख्स मौजूद है, इनसे जानने का प्रयास करते हैं। क्या नाम है?
जेपी सिंह हमारा नाम है।
जेपी सिंह, ये बताइए, अभी सात मार्च को भाजपा नेता pramod yadav की हत्या हो जाती है, दिन दहाड़े बदमाशों गोली मार देते हैं, उसमें पूर्व सांसद धनंजय सिंह का क्यों नाम आ जाता है, क्या कारण था?
उसमें उनका नाम आपके ही मीडिया साथियों ने लाया है, उनका कोई उसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं था। वो तो पहले एक बार चुनाव लड़े हैं, लेकिन उनका कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं था। वो साथ के थे, उनके सपोर्ट में थे, ऐसा कोई बात नहीं। पहले अच्छे दोस्त थे जब तक भाजपा में नहीं थे, फिर भाजपा में गए, थोड़ी दूरी थी, कोई दुश्मनी उनसे नहीं थी सांसद जी की।
तो जब पीड़ित परिवार से मेरी बातचीत हुई प्रमोद के भाई से, तो सरवन से, उन्होंने कहा कि आ, सांसद जी से मेरा करीबी रिश्ता है, बातचीत होती है, तो अचानक मीडियम क्यों चलने लगा, क्या कारण है, आपको क्या लग रहा है?
कारण यही है जो चल रहा है मार्केट में, जो मसाला चल रहा है उसको चलाइए। मीडिया साथियों बंधुओं से यही निवेदन है कि सही खबर चलाएं। बाकी आप समझदार हैं, उनको समझाएं। आप इतना अच्छा चैनल है आपका, आप ही एक ऐसे हैं जो नहीं कहे हैं उस चीज़ का खंडन किए हैं। बाकी और साथी हैं, बंधु हैं मीडिया के, जो गलत दिखाए हैं, वो सरासर गलत खबर थी।
चुनाव की तैयारी चल रही थी, जौनपुर का बेटा आपका लाल धनंजय सिंह चुनाव में उतरे थे, तमाम बैनर पोस्टर लगा हुआ था, अचानक जेल जाना हुआ, आप लोगों को क्या लगता है?
क्योंकि यहाँ भाजपा सीट से जो प्रत्याशी दूसरा घोषित किया गया था, उनका घोषित होते ही सांसद जी ने निर्दल चुनाव लड़ने का फैसला लिया था। उनको चुनाव से रोकने के लिए एक नया षड्यंत्र रच के पुराने केस में उनको जेल में डाला गया, जो बहुत ही निंदनीय है। और इस बात को आप जानिए कि चार साल पहले जो केस चल रही थी उसमें वादी खुद मुकर गया था, हॉस्टाइल हो गया था, वादी खुद आके एफिडेविट दिया था, हमको उनसे कोई खतरा नहीं है, ना कोई बात हुई थी, फिर भी क्लीन चिट मिलने वाला था, तारीख पे तारीख चल रही थी, अचानक से फैसला दे दिया गया चुनाव को रोकने के लिए।
कहीं न कहीं यह भी नहीं हो सकता कि जिस दिन अखिलेश यादव से सांसद मिलते हैं और मिलने के बाद वीडियो वायरल होता है, या तो वो तो कारण नहीं हो सकता है।
उसका हम नहीं बता सकते, वो तो शादी में एक सार्वजनिक मुलाकात थी, कोई पार्टी कार्यालय की मुलाकात थी नहीं, उसमें हम कुछ नहीं कह सकते, वो तो एक सार्वजनिक मुलाकात थी।
तमाम जगह चल रहा है कि धनंजय सिंह को टिकट मिलने वाला था सपा से, अब वो जेल चले गए, उनकी पत्नी चुनाव लड़ेगी, इसमें इसमें कितनी सच्चाई है?
अभी तक ऐसा कोई सांसद जी का फैसला नहीं है, अगर ऐसा कुछ होगा तो आप सबके माध्यम से बताया जाएगा सबको। अभी तक ऐसा कोई फैसला नहीं है उनका।
आगे क्या चल रही है, आप लोगों की प्रतिक्रिया क्या चल रही है?
प्रतिक्रिया यही है, हम सब हाई कोर्ट में जाएंगे, इस कोर्ट के इस जो चला है मुकदमा इसके खिलाफ अपील करेंगे और वहाँ से हमको उम्मीद है कि हमको न्याय मिलेगा और यहाँ सरासर हमको गलत सज़ा दिया गया है।
जी, अभी मेरे साथ और लोग मौजूद हैं, उनसे भी बातचीत करूंगा। क्या नाम है आपका?
हरे कृष्णा रेड्डी जी।
ये बताइए, आपको क्या लगता है कानून जिस तरीके से कार्रवाई की, ऐसा कभी कोई कार्रवाई हुई थी नहीं?
नहीं, इस केस में जब पहले जो जब एसओ जो है क्लीन चिट दे दिया है, फिर इसमें जो प्रशासन को चार्जशीट दाखिल करके इसको फंसाने के क्या ज़रूरत है। और न्यायपालिका को भी सोचना चाहिए इसमें कितना सच्चाई है कितना बुराई है, ये देख के पूरा सोच के वो सज़ा देना चाहिए। बिल्कुल सरासर गलत सज़ा दिया है। जो जनता के लिए नेता इतना करता है मदद, और सरकार को भी सोचना चाहिए, जो मौजूदा विधायक हो, सांसद हो, जो भी हो, जो आम जनता के लिए, गरीब जनता के लिए इतना काम नहीं करता है, विकास नहीं करता है, जो भी एक आदमी कर रहा है अपने जेब से लगा के, तो उसको थोड़ा देखना चाहिए इसमें क्या है मामला, लेकिन गलत सज़ा कर दिया है।
ये बताइए, चुनाव काफ़ी तैयारी से आप लोगों की चल रही थी, तमाम जगह बैनर भी, पोस्टर भी, आ, तमाम जगह गुब्बारे भी लग चुके थे कि इस बार जनता भी माहौल बनाई थी कि इस बार सांसद बनेंगे, तो इस कार्रवाई से आप कितना संतुष्ट हैं?
नहीं, जनता का सपोर्ट हरदम रहे, आज नहीं है, बहुत पहले से 20 साल से, जब से जब से सांसद जी राजनीति में है तब से जनता बहुत मदद करता है, सपोर्ट करता है। और उतना जितना वो लोग करता है उतना जनता के लिए भी सांसद जी उतना मदद करता है। ये जन, ना, सांसद जी से कोई नाराज़ नहीं है, जो जनता हो जो भी हो नाराज़ नहीं है। खाली ये प्रशासन हो, जो सरकार हो, जो भी हो, कोई विरोध लोग है, ऐसा क्यों कर रहा है सांसद जी के साथ, ये भी हमको समझ में नहीं आ रहा है।
तो इस बार चुनाव लड़ने की तैयारी है कि नहीं?
चुनाव लड़ने के लिए तैयारी है, अभी थोड़ा फिर सांसद जी की यही सज़ा हो गया है। अभी देखो, जब हाईकोर्ट में अपील किया है, सांसद जी जब बताएगा क्या करना है, वो उनकी पत्नी लड़ेगी कौन लड़ेगा, वो अब डिसाइड हो जाएगा एक दो दिन में।
जी जी, क्या नाम है आपका?
पंकज कुमार।
पंकज कुमार जी, आपको लगता क्या है कि जिस तरीके से जिस दिन भाजपा का प्रत्याशी यहाँ घोषित होता है, दूसरे दिन सांसद के ऊपर कार्रवाई हो जाती है, तीसरे दिन उनको जेल भेज दिया जाता है, चौथे दिन भाजपा नेता की यहाँ हत्या हो जाती है, तो आपको क्या लगता है?
सरासर सब षड्यंत्र है, इसमें सांसद जी को फंसाया जा रहा है पूर्ण रूप से। आप भी देख रहे हैं, जब जब चुनाव आते हैं तब तब जो है विपक्ष लोग घबरा जाते हैं इनसे इनसे इतना घबरा जाते हैं कि लगते हैं पुराने केस मामले में, इतने दिन पुराना केस कहाँ था, जब जब पुराना केस था तब तो आप नहीं वो सब किए। अब जब चुनाव लड़ने की पूरी तैयारी कर लिए, अब बीजेपी में सांसद जी और जो है इतने दिन से फंसा के रखे थे इधर उधर सबको, हैं, अब ये कह रहे हैं कि वो उनका हत्या हो गया, ये कर रहे हैं उनका हत्या हो गया। क्या इसमें सांसद जी इन्वॉल्व हैं? आप लोग इतना अफवाह फैला रहे हैं कि पूछिए मत, इनको केवल रोका जा रहा है कि चुनाव न लड़ने पाएँ, ये ये सांसद न बन पाए।
तो कहीं न कहीं आपको यह भी नहीं लग रहा है कि तमाम लोगों से बातचीत जब हमने किया तो कह रहे हैं कि सपा से टिकट ले रहे हैं, सपा से चुनाव लड़ने वाले हैं।
ये देखिए अफवाह है, अभी ऐसी कोई बात नहीं है। हमारे सांसद जी किसी शादी, शादी कार्यक्रम में गए, उसमें राष्ट्रीय अध्यक्ष भी आए थे, एक औपचारिक मुलाकात हुई थी और उसी मुलाकात में और मीडिया आप लोगों के माध्यम से हवा उड़ गया कि ये जा रहे हैं सपा में। विरोधियों को लग रहा है कि ये सपा में जा रहे हैं, ऐसी कोई बात नहीं थी। अभी तक कोई निर्दल सांसद जी चुनाव लड़ने की पूरी कोशिश कर रहे थे, यही सब अफवाहें सब फैलाए हैं और ऐसी कोई बात नहीं है।
सपा से टिकट मिलेगा चुनाव लड़ेंगे कि नहीं?
हंड्रेड परसेंट, चाहे सुबह अगर सपा से चुनाव टिकट मिलता है तो सांसद जी ज़रूर लड़ेंगे, किसी भी पार्टी से टिकट लड़े पाएंगे तो ज़रूर लड़ेंगे। और हंड्रेड परसेंट, एक सौ एक परसेंट मैं बता रहा हूँ, अगर किसी भी पार्टी से या नहीं पार्टी दे रही कोई टिकट, अगर ये निर्दल लड़ेंगे तब भी ये जो है सांसद बन जाएंगे हंड्रेड परसेंट। क्योंकि आप जानते हैं इनके विषय में सुने ही हैं, गरीबों के मसीहा हैं, कितने शादी विवाह कराए हैं, जानते हैं जिस दिन ये सज़ा हुआ था अचानक ये लोग ऐसे किसी घर में चूल्हा नहीं जला था उस समय, इतना कंडीशन ख़राब हो गया था। और कितने गरीबों का जान लीजिए कि बेचारे रोटी नहीं बना के खाएं इस दिन, इतना लोग विपक्ष वाले घबरा गए हैं कि इनको चुनाव नहीं लड़ना है, इनको चुनाव जैसे ऐसे फंसा दिया जाए जेल में, इस जेल में सड़ते रहें, चुनाव इनका व्यक्तिगत कभी ना हो, और यही सब दिक्कत हो रही है।
आपको क्या लग रहा है इस कार्रवाई से बीजेपी मजबूत हुई कमजोर?
बहुत कमज़ोर है, वो तो सब जान गए हैं, पूरा जनता जालब, चाहे बदलापुर सुन लीजिए, चाहे यहाँ आप करंजा कला से लेकर के जितने यहाँ लोकसभा सीट हैं या विधानसभा सीट हैं, कहीं से भी आप पता कर लीजिएगा, सब यही कह रहे हैं कि ये जो बीजेपी का सीट है ये दमदार नेता भी नहीं है और वो हार जाएंगे हंड्रेड परसेंट। देख लीजिए यहाँ निकलेगा अगर सांसद जी हमारे आज नहीं तो कल, कब तक न्यायालय कब तक रोकेगा उनको, हैं? अब वो आएंगे, ज़रूर आएंगे, हम लोगों को पूरे विश्वास है, वो चुनाव लड़ेंगे और निर्दल लड़ेंगे।
राजपूत इस बार किस तरफ जा रहे हैं? क्योंकि मैं चुनावी चर्चा कर रहा हूं, कुछ राजपूत कहें कि जिस तरीके से सांसद जी के ऊपर कार्रवाई हुई है, हम लोग भाजपा को छोड़कर अन्य पार्टी को भी वोट दे देंगे।
हाँ, कोई भी भाजपा को तो वोट कोई नहीं देगा। जिस दिन उनका कृपा शंकर जी का नाम घोषित हुआ था तभी हम लोग सब, सब लोग कह रहे थे, तभी से जो वहाँ से सीट निकल ख़त्म हो गई इनका, सदर से कोई यहाँ सपा, यहाँ से जो है बीजेपी नहीं निकलेगी। हम लोग अगर सांसद जी के जहाँ कहेंगे जैसे कहेंगे, अगर सांसद जी चुनाव लड़ेंगे तो उनके, उनके खिलाफ हम लोग ज़रूर तन मन धन से लगेंगे और विजय होगी उनकी ज़रूर।
सांसद जी की पत्नी का भी नाम आ रहा था चुनाव लड़ने को लेकर, क्या उसमें कितनी सच्चाई है?
देखिए, अभी सच्चाई ये हवा हवाई चल रही है, अफवाहें चल रही हैं, सांसद जी की पत्नी लड़ेंगी कि नहीं लड़ेंगी वो तो भाई सांसद जी हमारे जानते हैं, उनके परिवार वाले, घर वाले। हम लोग तो जो है गांव देश के हैं, घर बगल के हैं, और अगर लड़ेंगी तब भी हम लोग उनके साथ रहेंगे, चाहे जैसे लड़ेंगी, चाहे जिस पार्टी से लड़ेंगी, चाहे निर्दल लड़ेंगी, चाहे और अन्य पार्टियों से लड़ेंगी तो हम लोग हमेशा दिन रात मेहनत करके उनको ज़रूर जिताएंगे और हंड्रेड परसेंट मुझे विश्वास है ज़रूर होगा। और
किसी आ, किसी घटना में अगर कोई उसमें नहीं है, नहीं है, संलिप्त नहीं है, अगर नाम आने लगता है तो क्या महसूस होता है?
जी। महसूस देखिए, नाम इसलिए लोग ले लेते हैं, आगे टैग लगाए बाहुबली। हम कह रहे हैं अगर सांसद जी अगर किसी के गरीबों का मसीहा है, गरीबों का कोई काम करा रहे हैं, गरीबों के लिए कुछ हक की लड़ाई लड़ रहे हैं, तो अगर वो भाई अगर ऐसे कर रहे हैं तो सबको लगता है कि ये ज़बरदस्ती कर रहे हैं। भाई गरीब के लिए दुखी जो हॉस्पिटल में भर्ती हैं, अभी जानते हैं, अभी जल्दी में अभी कोई हमारे बगल का एक लड़का, उसको पचास हज़ार रुपये की ज़रूरत पड़ी, तुरंत सांसद जी को फ़ोन किया, तुरंत जो है उनको पैसे दे दिया, उसका इलाज हो गया, ठीक ठाक है। अगर ऐसे काम करने में, ऐसे ही वो करने में अगर इनको भलाई है तो बाहुबली हैं भाई, मैं कहता हूँ। और बाहुबली गरीबों के लिए है वो, जो काम कोई नहीं करा पाता धनंजय सिंह कराते हैं, बाकी कोई नहीं करा पाता। किसी के माइक लाल के दम नहीं है कि वो कोई कोई काम करा लें इनके सिवा।
कहीं ना कहीं समर्थक जो सांसद के थे वो भी नाराज दिख रहे हैं।
नाराज़ समर्थक नहीं है कोई, खाली अफवाह है, सब एक हैं, सब एकजुट हैं, कोई नाराज़ नहीं है इनसे।
क्योंकि कार्रवाई होने से, जेल भेजने से समर्थक भी काफ़ी नाराज हो गए कि हमारे नेता को जेल हो गई।
देखिए, जेल तो हुआ, हम लोग बहुत दर्द में हैं, बहुत जो है आपको क्या बताएं, इतनी पीड़ा है। हमारे जो गार्जियन, हमारे जो आराध्य हैं, हम लोग उनको भगवान की तरह पूजते हैं, क्योंकि भाई सांसद जी एक ऐसे ऐसे व्यक्ति थे पूरे पूर्वांचल में, मैं बात बात कर रहा हूँ इनकी, इतना छवि इनका इतना अच्छा है, गरीब से लेकर दुखिया, चाहे जिस भी पहले नंबर इनके अंदर जात पात की भावना नहीं है, चाहे जो जैसे आए, यहाँ आवास पे देखना है, चाहे काली कुत्ती आवास पे देख लीजिए, चाहे जो जैसे आया, पहले चाय पानी नाश्ता उसको कराओ, उसके बाद जो उसका काम है उसको काम कराओ। अगर वो भी दिल्ली रहें चाहे लखनऊ रहे, कहीं भी रहें, कोई चाहे उनके प्यारों हों चाहे उनके घर के कोई सदस्य हो, अगर कोई काम किस लिए आया है तो पहले उसका काम फ़ोन से या किसी माध्यम से जिस भी तरीके है उसका काम होना ही तय है। यहाँ कोई खाली हाथ नहीं जा पाता है। यही सबको लगता है विपक्ष वालों के कि इतना बड़ा मसीहा कैसे हो गया, ये कैसे हो गया कि इतने बताइए कहीं भी रहे, इसके पास कोई जाता है उसका काम हो जाता है, इसीलिए विपक्ष वाले हड़बड़ाए रहते हैं।
जी, क्या नाम है आपका?
राज सिंह।
क्या हाल चाल है आपकी?
हाल चाल ठीक है।
ये बताइए, आप यहाँ काम, यहाँ काम भी हो रहा है, सांसद जी जेल चले गए हैं, क्या लगता है चुनाव को लेकर, क्या ये चुनाव रंजिश है, क्या है, आप कुछ बताएं।
चुनाव का रंजीत है।
चुनाव रंजिश है। तो बताइए, चुनाव को लेकर अगर रंजिश होते थे, जब जब चुनाव आता तो ऐसे ही होता है।
हाँ, जब जब चुनाव आता है यही ऐसे ही होता है।
जी, कैसे धनंजय सिंह कैसे नेता हैं?
धनंजय सिंह एक अच्छे नेता हैं।
जी, तो यहाँ के जिस तरीके से यहाँ लोग आप देखिए, यहाँ भीड़ जुटी हुई है, यहाँ की जो लोग जुटे हों, जिस तरीके से राय उन्होंने बताया, इन्होंने कहा कि धनंजय सिंह हाँ बाहुबली हैं, गरीबों के मसीहा हैं, तो ये लोग भी तैयार हैं कि अगर बहुत जल्द उनको राहत मिलती है तो लोकसभा सदर से चुनाव लड़ेंगे। और आगे देखने के बाद आपको क्या प्रतीत होता है, अपनी राय जरूर दें, इनसे भी बातचीत करेंगे। क्या नाम है आपका?
सूरज सिंह।
सूरज सिंह, ये बताइए, क्या लगता है आपको इस बार लोकसभा सदर चुनाव का?
देखिए, चुनाव जो है निष्पक्ष तरीके से होना चाहिए। ये तो फर्जी फंसाया जा रहा है सांसद जी को जो है।
हम्म,
और जौनपुर के इतिहास में पहला ऐसा मुकदमा हुआ जो है, न वादी है न गवाह है, फिर भी सज़ा सुनाया गया।
हम्म, हम्म, तो
और ऐसे ही बीजेपी वाले अगर चुनाव जीतना चाहते हैं, सब फलाने को सांसद बना दीजिए, उनको सांसद बना दीजिए, चुनाव काहे करवा रहे हैं?
हम्म,
सबको ऐसे मनोनीत कर दिया जाए सबको नाम से, फलाने तुम सांसद हो, फलाने तुम वो हो, काहे चुनाव करवा रहे हैं जब डर ही लग रहा है सबको।
हम्म, हम्म। तो आप लोगों को क्या जानकारी थी क्या कि कार्रवाई तुरंत ऐसे हो जाएगी?
नहीं नहीं, पहले जानकारी नहीं थी, लेकिन जो हुआ साजिश तहत हुआ, फंसाया गया, न चुनाव लड़ने के कारण चुनाव न लड़ पाए।
ज-, क्या आपको लगता है बीजेपी यहाँ चुनाव जीत जाएगी? नहीं,
कभी नहीं, चुनाव नहीं जीत पाएगी, बिल्कुल नहीं।
चुनाव नहीं जीत पाएगी। जी, चुनाव यहाँ से जीत जाएगी नहीं? जी
बिल्कुल नहीं जीतेगी, 101% मैं लिख के दे रहा हूँ, गारंटी हमारी। आप रहेंगे फिर हमसे मुलाकात कर लीजिएगा आप।
जी,
बीजेपी की सीट यहाँ निकलना नामुमकिन है, कभी नहीं निकलेगी।
क्या नाम है आपका?
मुन्ना लाल।
क्या लगता है इस बार चुनाव जीत जाएगी नहीं बीजेपी?
बीजेपी नहीं जीत पाएगी।
नहीं जीत पाएगी इस कार्रवाई को जैसे।
नहीं। Yes sir.
अभी मेरे बीच में एक व्यक्ति और मौजूद है, उनसे बातचीत करूंगा। क्या नाम है आपका?
सच्चिदानंद सिंह सरिता।
क्या लगता है इस कार्रवाई से जो धनंजय सिंह के ऊपर कार्रवाई हुई, आपको क्या लगता है सही हुआ गलत हुआ?
अच्छा ये बताइए, गरीबों के मसीहा के ऊपर कार्रवाई की जा रही है, सही है? किस आधार पे सही बता रहे हैं आप लोग? आप लोग किस आधार पे सही बता रहे हैं? हमारा पूरा गांव चुनाव को बहिष्कार करेगा, पूरा क्षेत्र हमारा चुनाव का बहिष्कार करेगा।
कहीं न कहीं आपको नाराजगी है कि कार्रवाई?
नाराजगी नहीं है, एकदम नाराजगी है। नाराजगी नहीं, हम चुनाव का बहिष्कार करने जा रहे हैं।
यहाँ के पूर्व डीएम रह चुके हैं, के माध्यम से लिखते हैं कि माफिया हैं, गुंडा हैं, ऐसा क्यों?
हाँ। वो क्या थे? वो तो खुद चोर थे। हमारे ज़िले में क्यों नहीं रुके, क्यों हटाए गए? कारण बताएं। वो वो लिख के दें नोटिस के माफिया हैं। वो माफिया नहीं थे, जब तक ज़िले में थे तब तक माफिया राज चलाए। आप लोग खुद जानकार हो, आप लोग उनके बारे में कुछ नहीं बता रहे हो कि वो लोग वो क्या थे। उनके बारे में आपने कभी दिखाया कि दिनेश क्या थे? वो भाजपा का प्रचार कर रहे हैं, ठीक है, भाजपा का प्रचार करें, ऐसा कुछ नहीं है, जिसकी जहाँ इच्छा है वहाँ प्रचार करेगा। हम लोग धनंजयवादी हैं, धनंजय के ऊपर गलत मुकदमा लग, ल, लगा है, इसलिए हम चुनाव का बहिष्कार करेंगे।
कहीं न कहीं धनंजय सिंह का नाम आ रहा था कि सपा से चुनाव लड़ने वाले हैं, कितनी सच्चाई है? आप लोग तो भाई ध- धनंजयवादी हैं।
ऐसा है, देखिए, हमको टिक, टिकट मिलेगा तो हम किसी पार्टी से लड़ेंगे ना, हमारे कार्य की गिनती है, हमें पार्टी से नहीं मतलब है।
हम्म,
हम तो निर्दल रहे हैं, कई बार जीते हैं, काम किए हैं तभी न।
जी।
हमको पार्टी से क्या मतलब था, सपा हो या बसपा हो या भाजपा हो, टिकट देते तो हम किसी पर लड़ते, लेकिन जो षड्यंत्र रच के देखिए, हम न्यायपालिका का उल्लंघन नहीं कर रहे हैं। न्यायपालिका गलत किया है वो बाद में समझेंगे गलत हुआ है। यही तीन महीना पहले भी मुकदमा तो दायर हो सकता था, जो चुनाव के समय किया गया, यही तीन महीना पहले कर लिया गया होता। अगर इस मुकदमे में सजा ही करनी थी, तीन महीने पहले से मुकदमा देखा जा रहा था ना, चार साल में क्यों नहीं किया गया? ये चुनाव के दिन ही होना था। आचार संहिता बारह को लगनी है, आठ को चाँप दे रहे हो जेल में, यही मामला है ना।
क्या लगता है बीजेपी जीत जाएगी नहीं यहाँ से?
बीजेपी की जमानत जब्त हो जाएगी मेरे भाई। हम लोग तो सीधा सीधा बहिष्कार कर रहे हैं चुनाव का।
राजपूत और यहाँ सारी जात।
राजपूत नहीं, सारी जात, राजपूत से मतलब नहीं है। राजपूत के पर्सनल नेता नहीं थे, वो सर्व समाज के नेता थे, गरीबों के नेता थे। ऐसा कोई नहीं है कि राजपूत के नेता थे। ये तो गलत बात है यार ने कि राजपूत के नेता थे। राजपूत कितने हैं? ये अफवाहों के घेरे मत आइए। सारी जात, सगरो जात हमारा चुनाव का बहिष्कार करेगी। यहाँ कम से कम पंद्रह बूथों पे हम चुनाव का बहिष्कार करेंगे।
तो आप ये बताइए, आप लोगों से ये जानना चाहता हूँ मैं, अभी pramod yadav की हत्या हुई तो उसमें नाम क्यों आ गया, क्या कारण है?
ऐसा है, जब प्रशासन को फंसाना है तो किसी का नाम लेगी ना, आपका भी नाम तो ले सकते हैं। जो पकड़े जा रहे हैं आपका नाम ले लेंगे, पत्रकार साहब थे वहाँ खड़े तो आपका नाम आ जाएगा। प्रमोद का भाई क्या बोला कि हमारा घरेलू संबंध है।
वो जी, हम बाइट लिए थे, उनसे बात किए थे,
एक तारीख को हमारे यहाँ प्रोग्राम में है वो, एक जनवरी को मेरे यहाँ प्रोग्राम में वो दल बल के साथ आए, वहाँ प्रोग्राम को निपटाए हैं, तो हम उनकी हत्या क्यों करवाएंगे? इनका नाम तो गलत ढंग से अफवाहों के घेरे में लिया जा रहा है। अब ये बताइए, आप मेरे खिलाफ चुनाव लड़ोगे तो 2017 से अभी तक इंतजार करता मैं, 24 आ गया, <laughs> दस साल बारह साल पहले का मामला है, उसमें क्यों घसीट रहे हैं? उनकी बीबी वो भी तो यहाँ नहीं है। उनकी बीबी जिसका नाम लिया जा रहा है उनसे नाता टूटे कितना दिन हो गया, ये तो सोचो आप लोग।
क्योंकि अ, प्रमोद के जो भाई थे श्रवण, उन्होंने कहा कि धनंजय सिंह हमारे बहुत करीबी हैं, हमको मदद करते हैं।
हैं, पारिवारिक हैं हमारे, हमारे पारिवारिक आज भी हैं वो लोग। प्रमोद मरे हैं ना, पूरा परिवार थोड़ो है मरा हुआ है। हमारा पारिवारिक संबंध आज भी है और रहेगा हमेशा। किसी कहने से हमारे ऊपर मुकदमा नहीं लगेगा। फर्जी ढंग से सरकार को लगाना है तो भैया तुम्हारे ऊपर मुकदमा लगा सकते हैं ना कि उनके घर गए थे आप मीडिया लेके, <laughs> इनके ऊपर भी मुकदमा ठोको, ठोक सकता है आपके ऊपर भी।
जी,
आप भी सतर्क रहिए।
तो इस बार इस बार चुनाव में क्या लगता है आपको?
चुनाव ब-, हम बहिष्कार कर रहे हैं तो हम क्या बताएंगे, हम तो चुनाव करेंगे ही नहीं, हम मतदान करेंगे ही नहीं, चुनाव का बहिष्कार करेंगे।
जी जी।
हम्म।
तो अ, यहाँ पर तमाम लोगों से मेरी बातचीत हुई। इस बातचीत के दौरान अ, कहीं न कहीं नाराज़गी भी है। अ, एक भाई साहब मेरे व्यक्ति में उन्होंने कहा कि अ, अगर बाहुबली है तो गरीबों के बाहुबली रहना भी ज़रूरी है। फिलहाल ये रिपोर्ट देखने के बाद आपको क्या प्रतीत होता, अपनी राय जरूर दें। इस वक्त मैं पूर्व सांसद धनंजय, धनंजय सिंह के आवास पे हूँ। जय हिंद।